Hello everybody and welcome back. This is Swati Gupta, Chartered Accountant. आज हम बात करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं क्या International Accounting Standard 40 या फिर आप के सकते Indian Accounting Standard 40. इन दोनों standards को बहुत ही अराम से साथ में पढ़ा जा सकता है क्योंकि जादा difference नहीं है. सिर्फ एक difference है वो भी हम इस वीडियो में जरूर से डिसकस करेंगे. इस standard का नाम है investment property. अब बहुत ही बहतर होगा, convenient होगा अगर आपको index 16 आता हो index 40 पढ़ने से पहले. That is PPE, मतलब property, plant and equipment. काफी हद तक दोनों standards में जो treatment कर रखे, वो मिलते चुलते से हैं. तो अगर आपको index 16 आता है, तो index 40 आराम से समझाएगा. Also, इस ही वीडियो में हम index 16 और 40 को compare भी करेंगे. Okay, अगर आपको index 16 बाइचांस नहीं आता, तो आप क्या कर सकते हो? इस ही चैनल पर वीडियो अवेलेबल है index 16 की, हिंदी और इंग्लिश दोनों languages में. तो आराम से जाके चेक आउट कर सकते हैं. और इसके लाबा सारे इंडियास के वीडियो इंदी और इंग्लिश दोनों में शूट होते हैं, दोनों में रिकॉर्ड होते हैं, दोनों में अप्लोड होते हैं. Okay, so you can definitely check it out. अब जो language convenient लगती है, उसको देखो. अराम से समझो, ठीक है? अब चालो करें. I think we are good to start. Let's begin. सबसे पहले समझते हैं investment property. मतलब हम कब कोई भी चीज़ को investment property के criteria में include करेंगे, और जैसे include हो जाएगा हम क्या करेंगे, India's 40 के हिसाब से treatment करेंगे. सबसे पहले दिखते हैं इसका meaning. investment property means investment in land, building, और part of building, बादब कोई फ्लाट में कर दिया, कोई रूम में कर दिया, एक portion of building ले लिया, एक portion, building में एक shop ले लिया, ठीक है? या फिर बोध land and building. ऐसी चीज़े क्या के लाएगी? investment property के लाएगी. इसके अलावा एक condition और क्या है? इट शुद भी held by the owner or lessy. with objective work, या तो rental का intention हो, या फिर capital appreciation का intention हो. मतलब या तो objective क्या हो? rent receive करना, monthly, periodically, जैसे भी रहता है. rent receive करना, या फिर capital appreciation. मतलब आपने खरीद के रख लिया, आपका main motive है कि या दस साल बाद, पात साल बाद, जब इसकी value भढ़ जाएगी, हम बेच कर जो difference होगा, वो profit के तहर अपना book कर लेंगे. तो आपका दो motive हो सकते हैं, या तो rental, या capital appreciation या फिर दो नो. अगर ये motive है, ओनर ने health कर रखिये या लेसी ने health कर रखिये, क्या है, land building या part of building या land and building बोध, ऐसा है तो वो क्या के लाएगा, वो investment property के लाएगा. अब similar investment, अगर क्यों कर रखा है, अगर further production of goods and services के लिए कर रखा है, तो वो cover होता है, PPE में, that is India 16, किसमें cover होता है, India 16, India 16 में कब आएगा, जब वो further production of goods and services के काम आए, और जब आपका सिर्फ और सिर्फ पर्पस हो rent receive करना, वो किसमें आएगा, investment property, अगर investment property है, तो India is 40 के साब से treatment होगा, IAS 40 के साब से treatment होगा, और अगर वो ही चीज बिजनस के काम आ लिए, further production of goods and services में काम आ लिए, तो PPE की तहत record होगा, मतलब India 16, या पर आप कहसे है, IAS 16 के साब से, उसकी accounting होगा, उसका treatment होगा, ओके, good, चालो, आगे इन दोनों में important difference, अभी जो बोला, owner owned occupied, owner occupied property, मतलब PPE की बात कर रहे है, और यहाँ पर investment property, India is 40 की बात कर रहे है, यहाँ पर India is 16 की बात कर रहे है, यहाँ पर objective के रहेता है, investment में, rental और capital appreciation, जबकि occupied property, owner occupied property, PPE का, क्या रहेता है, production of further goods and services, इसका nature non-business होता है, इसका business होता है, investment land and building में होता है, इसमें भी same है, दोनों में same है, no significant integration of service, यह important है, और यहाँ पर significant integration of service, क्या बोल रहा है, for example, आपने सिर्फ room किराये पर दे दिया, building किराये पर दे दिया, तो आप क्या करते हो, आप सिर्फ पर सिर्फ दे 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 और rent collect कर लेते हो, क्या आप देखते हो, बाकी सारी services provide करते हो, के AC भी होना चाहिए, Wi-Fi भी होना चाहिए, ऐसे सब देखते हो, उसका food भी लेना चाहिए, बहुत सारी चीज़े का ध्यान रखते हो, नहीं, इसमें important part क्या होता है, रेंडिंग में, जो मकान है वो रहता है, जबकि अगर आप hotel के room में कहें, तो hotel में room उसका important नहीं है, उसमें बहुत सारी services रहते हो, room keeping की services, house cleaning की, ठीक है, और इसके अलावा, room में ही खाना आ जाता है, room की toiletries वगरा extra मिलती है, ऐसा होता है, lights वगरा extra रहती है, बहुत उसका अलग से ambience रहता है, sea view, hill view, ऐसा रहता है, अब आप समझ रह इसके साथ, hotel में, hotel एक business है, hotel का room ले रहे हो, उसका भी किराया दे रहे हो, पर उसके साथ में बहुत ज़्यादा service का portion है, इसलिए किस में आती है, owner occupied property, P.P.E., मता होटल का room में है, तो वो आपके किस में आएगा, किस में आएगा, वो आएगा P.P.E. की तरह treatment करेंगे, और अगर आपने खुझ से investment कर लिया और एक apartment ले लिया और किसी को किराय पर चड़ा दिया, वो किस में आएगा, वो आएगा आपके investment property में, नेक्स आता है, analysis of classification, कि कई बार ऐसे critical cases आता है, situations आती है, जहापे आपे आप investment property माने, या P.P.E. माने, यह confusion रहता है, तो first आता है, land with no predetermined use, मतलब कि आपके एक्ट्रा पैसे थे, surplus पैसे थे, आपने क्या किया, land खरी के रख लिया, अभी सोचा नहीं है, इसका क्या करना है, इसको ऐसे ही लखना है, कि इस पर complex बनाना है, कि इस पर अपना खुद का farmhouse बनाना है, कि residential space बनाना है, कि एक commercial shops का building खोल देनी है, ठी क्या करना है, no predetermined use, तो भी हम क्या करेंगे, ऐसा मालेंगे कि investment property है, क्यों, क्योंकि अगर land को कुछ भी ना किया जाए, तो भी capital appreciation तो हो गई, ऐसे बोले जाते है, एसे बोले जाते है, अपको पता है, तो क्या बोल रहे है, हम investment property मालेंगे, because in and out, जबी भी अगर नहीं determined user, तो भी land provides appreciation value at time of disposal, जैसे जैसे time बीटता जाता है, वैसे वैसे land की value भडती जाती है, okay, next आता है, building acquired on finance lease and given on operating lease, खरीदा कैसे है, finance lease पे, मतलब lease, owner बन गए, आप एक तरीके सा finance lease, owner जैसे बन गए, ठीक है, owner, और आगे आपने operating lease पे दे दिया, इसका मतलब, इसका मतलब आपक investment property की तरह आएगा, पढ़ो, asset held under finance lease is a type of owned asset, क्या है, owned asset, और जो operating lease की तरह दिया हुआ है, आगे, it means recovery of rent, दोनों ही चीज़े complete हो रहे है, दोनों condition फुल्फुल हो रहे है, इसका मतलब investment property, मतलब इंडेस 40, hostel की building क्या रहेगी, investment property, क्योंकि मापे service significant नहीं है, जबकि hotel में service significant है, service significant है, मतलब PPE की तरह, owner occupied property, यहाँ पे लिख लो PPE, अच्छा, एक और बार, यह notes, description box में इसका link दे रखा है, पर आम से download कर सकते हो, जब चाहो जब refer करने के लिए, अपने बास रख सकते हो, okay, description box में link है, next आता है, building acquired by holding company and given on rental for subsidiary, holding ने खरीद ली और subsidiary को दे दिया, काम यू के लिए क्या है, individual financial statement के लिए क्या है, investment property, क्योंकि वो कुछ rentals लेती रहेगी, जब कि consolidated financial statement के लिए, वो क्या है, क्या है, owner occupied property, that is PPE, क्योंकि holding में दे दिया आगे, subsidiary को overall, in and out, वो क्यों काम आ रही है, वो further production of goods and service के काम आ रही होगी, तो consolidated financial statement में क्या दिखाएंगे है, PPE की तर for sale, अगर building held for sale है, तो इसके लिए separate IFRS दे रखा है, IFRS 5 और IFRS 105, अभी ये recorded नहीं है, पर अगले कुछ दिनों में पक्का से ये भी record होके channel पे आ जाएगा, तो उसमें भी हम discuss करनेंगे, बाकी ये अलग से standard दे रखा है, तो IFRS 5 या फिर आप दो सकते हैं, index 105, अगर building held for sale है, ये asset treatment होगा, next, building redeveloped for sale, मतलब आपके पास कोई building है, कोई room है, कोई flat है, उसको लिया, आपने खरीदा, उसको एकदम उसका interior, exterior सब बदल दिया, enhance कर दिया, इन्हांस कर दिया, ठीक है, उसको एकदम कैसा कर दिया, modern कर दिया, कुछ भी, change कर दिया, और फिर उसके बाद में ब inventory की तरह treat होगा, किस की तरह treat होगा, inventory, inventory मतलब India as 2, okay, अब India as 2 का भी video है, English और Hindi दोनों में अविलेबल है, चैनल पे अविलेबल है, okay, अगर पढ़ना हो, मन हो, इच्छा हो, तो please check out करना, बहुत ही simple words में बना रखा है, I bet it would be worth watching, इसके अलबावा I button में भी add कर दिया, इसक अब देखते हैं, अब देखते हैं, इसकी accounting कैसे करेंगे, सबसे पहले record करेंगे कर दो conditions fulfill होती है, first, कि वो future benefit प्रोवाइड करता है, second, it can be reliably measured, इसकी cost reliably major हो सकती है, count हो सकती है, कितना पैसा लगा, ठीक है, अगर पैसा पता चल जाए, कितना लगा, कैसे लगा, क्या costing है, इस दोनों condition fulfill हो, तो हम क्या करेंगे, इसको investment property मानेंगे, अगर आपको India 16 याद आ रहा है, और अगर मेरा वाला वीडियो देखा हुआ है, तो उसमें same हमने ये बाते करी है, कि दोनों उधर भी same conditions थी, next, measurement of cost कैसे करते थे, उधर भी depend करता था, कि mode of acquisition क्या रहेगा, बहापे हमन डिपेंड करेगा, आपने investment property को लिया कैसे है, ठीक है, कैसे आपने acquire किया है, उसमेंड करेगा कि आपकी costing कैसी है, फर्स दिखते है, अगर purchased investment property है, तो क्या होता है, दिखते है, उसका purchase price paid कितना है, non-refundable taxes, मतलब आपने कोई tax भी कर दिया, उसका input नहीं मिलने वाला, कोई refund कोई extra, एकडम specific employee का cost है, जिसने आपको help किया, consultancy, re-brokerage किया, यह सब भी इसका part आजेगा, उस purchase investment property का part माना जाएगा, cost की तरह add कर लिया जाएगा, अगर self-contracted investment property है, तो क्या होगा, cost of land, cost of material, labor, overhead, देखना, actual, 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 important है, वहापे भी सेम ऐसा था, इसके अलाबा, other directly, attributable expenses को छोगे, अगर तो वह भी add कर देंगे, इसको add करने से हमारे पास क्या जाएगी, self-constructed investment property की value आचाहिगी, इस value पर हम record कर देंगे, नेक्स आता है, मारे पास, अगर lease पे है, तो क्या करेंगे, present value करेंगे, किसका future cash flow का, जो भी हर साल, अगले साल, समझे, example में पास rentals अगरे पांच साल तक आपने वाले, तो 20,000 x 12, एक महीँ एक साल का किया, उसका PV करेंगे, फिर अगले साल, फिर अगले साल, हर साल, 2,4,000, का क्या करेंगे, PV करेंगे, इस सब को plus कर देंगे, जो एकदम gross amount आती है, इस सब को add कर के, हम उसको क्या बगरेंगे, उसको हम investment property का अगर है तो हम फेर वैली पर रिकॉर्ड करेंगे अगर नहीं है तो हम अगर इन दोनों कोई एक्सचेंज भी कर लिया जाए एक के जगा दूसरे लिया लिया जाए कोई फरक है नहीं है तो क्या बोल रहे है अगर कोई फरक ही नहीं है कोई डिफरेंस ही नहीं है तो मतलब कमर्शल वैल्यू नहीं है कमर्शल सब्स्टैंस नहीं है सिंस कमर्शल सब्स्टैंस नहीं है तो क्या करें तो क्या करेंगे जो इस value already चल रही थी, exchange करने के बाद में भी जो value है, वो same ही रखेंगे, caring amount पे ही चलता रहेगा, जबकि अगर, क्या है, commercial substance है, मतब difference है थोड़ा भी, तो हम क्या करेंगे, fair value पर record करेंगे, हमने exchange किया, जो fair value चल रही है, उस पर record कर लेंगे, आई बात समझ, पक्का से, good, last हम अगर आपकी investment property कैसे acquired है, acquire करिये on deferred payment, deferred payment मतलब, example, अगर simple समझ रहा हो, आपने कुछ तो down payment करेंगे, उसके एमाई पे ले लिया, credit पे ले लिया, बोला 2 साल बात दूंगा, 6 महने बात दूंगा पैसे, या गले 5 साल, 10 साल तक आप चुका रहे हो पैसे, वो क्या कहलाता है deferred payment, हाथ-ो-हाथ payment नहीं दे रहा है, पर यह record किस पे होता है, cash price मतलब, आपने जो हाथ-ो-हाथ payment कर देते न, वो amount क्या कहलाता है, cash price, for example, अगर एक बार के लिए, कोई asset खरी दिया, वो कितने की है, 10 लाग की है, ठीक है, एक flat खरीदा, जो 10 लाग रोपे का है, अब आपने उसको EMI पे खरी लिया, और EMI अगले 10 साल तक भढ़ते रहोगे, और ऐसे करके लगबग कुछ interest rate पे, वो आपको outflow total पढ़ रहा है, 15 लाग का, अगर आप हाथ-ो-हाथ खरी लेते तो कितना बढ़ता, 10 लाग का, पर आपने deferred payment पे खरीदा, आपको 15 लाग का मेरा, तो यह जो difference है, वो क्या है, interest का amount है, मतलब 5 लाग का interest है, और यह 10 लाग क्या है, जो upfront पे कर देते हैं, अगर कुछ भी ऐसा setup नहीं होता, direct purchase हो रही होती तो 10 लाग, यह कहलाता है cash price, क्या कहलाता है, cash price, cash price means, यहाँ पे पढ़ो, cash price means, you pay the full price of the item upfront, हाथ-ो-हाथ पे कर देते, record किस प कहां ले जाएंगे, यह 5 लाग को ले जाएंगे, PNL में, किस में ले जाएंगे, PNL में, okay, good, next, अब ऐसी cost, ऐसा चीज़े, जो part of cost नहीं बनती, example हमने देखा था, हर चीज, actual cost, actual cost ले देते, ले देते, मतलब यहाँ पर कोई भी abnormal cost होगी, वो include नहीं करी जाएगी, चाहे वो material की हो, चाहे labor की हो, चाहे overhead की हो, यह सब directly PNL में जाता है, यहाँ पर attribute नहीं होगा, attribute नहीं होगा, तो क्या माला जाएगा, तो cost का part नहीं माला जाएगा, मतलब normal cost मानी जाएगी, abnormal cost PNL में जाएगी, यहाँ पर cost का part नहीं मनेगा, good, next, capacity building cost, यह फिर notional rent, मतलब opportunity cost, opportunity rent अगर इसको किराय पर चला दिया तो इतना मिलता, ऐसा जो मन में आते हैं यह सब नहीं लेना, ठीक है, यह सब include नहीं करना, next, कोई preliminary expense हो, pre-opening expenses हो, pre-operative expenses हो, ठीक है, advertisement के हो, selling, distribution, promotion, इसके अलावा, administration expense, यह सब कुछ भी expenses हो, तो क्या होगा, यह directly PNL में जाएगे, cost का part नही cost, good, ठीक है, commercial substance यहां बता रखा है, कि difference होना चीए, the configuration of one asset is different from other, configuration मतलब उसका risk, time, amount, at least, इन में कुछ तो difference होना चीए, पर example, अगर वो दो पहन थे, अगर amount भी एक पांच का होता, एक छे का होता, तो भी हम क्या मान लेते, commercial substance है, अगर उसमें इंका difference होता, एक half field होती, एक commercial substance है, आई बात समझ, when due to acquired asset, value of business change, मतलब या तो फिर merger कर लो या ऐसे कर लो, तो होतारा synergy मिलती है, तो कुछ तो addition होना चीए, तो ही हम क्या मालेंगे, investment property मानेंगे, next, repair and replacement, इसमें सेम है, अगर आपने index 16 पढ़ा हो, तो exactly सेम है, index 16 के साब से, index 16 and index 40, दोनों में ही सेम है, index 40 में मैं फिर से बता देती हूँ, okay, अगर repairs हो रहा है, general है repair, तो क्या एगा, P&L में transfer हो जाएगा, periodic है, तो हम SLM basis पे, क्या कर देंगे, divide कर देंगे, उसकी life पे, for example, आपने, मैंने तभी भी example दिय था, आपने तीन year का, three years का कोई क्या किया, contract किया, building का था, कोई annual maintenance charges बगे र three years में, for example, three lakh कर दिया आपने, तो हर साल, एक एक लाग, एक लाग क्या करेंगे, P&L में, in P&L, P&L में डालते रहेंगे, ठीक है, हर साल क्या करेंगे, एक लाग P&L में, write-off करते रहेंगे, charge करते रहेंगे, return of in PL on SLM basis over period, जो life थी और जो amount था, उसको divide करके, write-off करते कर रहें तो क्या करेंगे, ने वाले का add कर देंगे, और old वाला जो वसूली हो गए उससे, WDV है, उसको minus कर देंगे, WDV of old, replacement part और cost of new को add कर देंगे, next आता है, subsequent accounting, मतलब कि एक बार accounting कर दी, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद में कोई revaluation, कोई change होता है, तो वो कैसे करें बात समझो, यहाँ पर cost model है, और fair value model है, fair value model हो यह revaluation model, almost same बात है, fair value model और evaluation model, almost same बात है, हमने यहाँ पर same table थी, same ppt थी, अगर आपको याद आ दियो, यहाँ पर हमने revaluation model लिखा था, अब यहाँ पर historical cost पर होता है, record और यहाँ पर fair value पर, ठीके, इसके लाबा, accumulated depreciation minus कर देते, accumulated impairment minus कर देते, यहाँ पर subsequent accumulated depreciation minus कर दे, subsequent accumulated impairment loss minus कर देते, ठीके, fair value, अगर पहले का भी minus कर और current fair value ले ले ली, तो वो already depreciated amount होगा, ठीके, ऐसा ही होगा ना, इसले पहले का accumulated नहीं करते, आगी का subsequent जो होने वाले है, वो minus करते है, आर यह बात समझे, तो दो models है, या तो cost model, या fair value model, cost में cost पर record करना है, और fair value में fair value पर record करना है, इसको reval model भी बोल सकते हो आप, ठीके, या, rival model, rival होता है, तो भी हम fair value पर ही record कर रहे होते हैं, अब सुनो, ये दोनो models है न, ध्यान से सुनना, यहाँ पर एक carve out है, carve out, बात सुनना, बहुत important है, start लगा लो, ठीके, बात सुनना, ध्यान से सुनना, अब ये तो दोनो models है न, ये choice होती है, इंडे 16 में भी choice था, ओके बट, इंडेस 40 से, at present fair value, at present fair value model has been carved out from इंडेस 40, मतलब वो international accounting standard 40 में, दोनो models अविलेबल है, पर इंडेस 40 में सिर्फ पर सिर्फ cost model अविलेबल है, ये fair value model निकाल दिया गया है, हटा दिया गया है, remove कर दिया गया है, remove कर दिया है, remove कर दिया मतलब carve out, आई बात समझ, अब ये normally choice होती है, और कब choice ले सकते है, जब initial recognition कर रहे हो, तब choice ले सकते है, आगे जाके बदल नहीं सकते है, same बात है, cost and revaluation model या फिर आप बोल सकते हो, fair value model, ठीक है, fair value model, can be selected only at the initial recognition, और आगे जाके change नहीं कर सकते, fair value will be determined according to index 113, इसका भी video बना हुआ है, English और Hindi दोनों में बना हु can be vale, तो यह standard की requirement है, अब करना कैसे? कब करना ही, यह बताता है, respective standard, और कैसे करना यह बताता है, fair value measurement वाला standard, How to do it, कौन बताता है, Indes 113 और कब करना है, यह respective standards बता दे Indes 16 ने बता रहा है, आप कर लिना, Indes 40 अपना बता रहा है तो जबी भी requirement होगी, वो requirement कैसे fulfill करने है, वो कहां से बता चलेगा Fair value measurement वाले standards है, that is Indes 116, 113 ओके, next आता है, reclassification to या from investment property अगर reclassify कर दिया जाए, कोई property को investment property बना दिया जाए, या फिर investment property से हटा दिया जाए तो क्या होगा, caring amount को वहाँ से transfer कर दिया जाएगा, okay, मतलब जो investment property उसमें से minus कर देंगे तब जो उसकी WDV चल रही होगे, उस वाली सेम property की, और add कर देंगे अगर कोई property का चल रहा होगा, okay, include कर देंगे Disposal की वक्त क्या होगा, property is classified as held for sale, अभी मतलब रख दी है, उसको investment को अब हो गया है कि यार इस साल सेल कर देंगे ऐसा कुछ अगर आपने कर लिया है, तो क्या होगा, Indies 105 के साब से treatment होगा, और अगर आपने disposed of करी दिया, अगर sellout ही कर दी, आपने उसको deal कर ली उसकी, तो क्या होगा, फिर जो difference होगा, किसका difference होगा, जो already WDV थी और जिस पे आपने बेचा उसको, उन दोनों का difference क्या मान disclosure requirement, disclosure requirements क्या कहते है, normally, fair value of investment property को disclose करना है हमेशा, और certified valuer से निकलवानी है, ये value, कि दर से निकलवानी है, certified valuer से, if FB cannot be, fair value cannot be calculated, तो disclosure देना पड़ेगा, अरे यार, ये calculation नहीं हो पा रही, okay, normally क्या बोल रहे, disclosure में, कि आपको fair value disclose करनी है, in case, अगर fair value disclose नहीं कर पाओ, और valuer से certificate नहीं ले पाओ, तो आपको ये भी disclose करना है, कि it is not, we are not able to calculate this fair value, और it is impossible to calculate this fair value, gross amount carrying कितना होगा, accumulated depreciation कितना है, depreciation कि policy कितनी है, क्या है, rate क्या है, useful life क्या है, method क्या है, same to same हमने India 16 के disclosure में देखा है, next, reconciliation, opening balance क्या है, addition क्या हुआ, deletion क्या हुआ, depreciation कितना, impairment कितना है, classified for health for sale कि इतना है, पतलब इन में से क्या-क्या चीज हटा दी, क्या-क्या आड़ी कर दिया, उसको इधर अलग से value दिखाएंगे, उसके बाद में जो total आएगा, वो भी disclose करेंगे, मतलब कि आपकी balance sheet में तो सिर्फ ये figure देखती है, ये आपके disclosure requirements में included है, इसका bifurgation, ये standard इधर ही ख और काफी important standards होते हैं, क्योंकि हर एक company, हर एक entity के पास, अपनी assets तो होती है, अपनी property plant, equipment, normal investment property तो रहती है, तो ये transactions को deal करने में काफी easy होगा, okay, now all videos come on India, in both the languages, Hindi and English, as well as, it comes on Friday and Saturday, so see you on next Friday and Saturday, till then, take care, be safe, stay tuned. झाल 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 झाल